Everyone, welcome back to our channel. और जैसा कि आज सुबह सुबह आपको मिल चुकी है ये न्यूज़ की kvs जो है kvsprt है, अपने सारे एग्ज़ाम कराने वाला है फेब में। और kvsprt की जो हमारी डेट है वो है twenty first to twenty eight Feb. तो मैंने कर दी है अपने रिवीजन की स्पीड टेस्ट और मैंने सोचा कि मेरे नोट्स की हेल्प से मे बी आप भी अपने रिवीजन को कर पाएँ थोड़ा सा फास्ट। इसके लिए मैं शेयर कर रही हूँ आपसे अपने नोट्स। तो मेरे आज के जो नोट्स हैं वो है नरेशन टॉपिक पे। नरेशन में मैंने क्या किया है, मैंने बहुत शॉर्ट नोट बनाए हैं जिससे हम इजीली उसे रिवाइज कर पाएँ। तो जब आप देख रहे हैं ये मैंने एक नरेशन लिख रखा है और उसमें मैंने टू पार्ट्स में डिवाइड किया है। जो पार्ट इन्वर्टेड कॉमा में होता है क्लोज, वो होता है रिपोर्टेड स्पीच पार्ट, और जो होता है रिपोर्टेड कॉमा से बाहर वो हमारा होता है रिपोर्टेड वर्ब। ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है, इसके ये तो इसमें जो चेंजेस रहते हैं वो मैं आपको अलग से बताने वाली हूँ, लेकिन अभी जो रिपोर्टेड स्पीच के टेंसेस में जो चेंज होता है हम यहाँ उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो देख लीजिए प्रेजेंट इंडेफिनिट को सबसे पहले तो आपको ये सब पता ही होगा कि प्रेजेंट को चेंज करते हैं पास्ट में। तो जो प्रेजेंट इंडेफिनिट है वो चेंज होगा पास्ट इंडेफिनिट में, प्रेजेंट कंटिन्यूअस चेंज होगा पास्ट कंटिन्यूअस में, प्रेजेंट परफेक्ट चेंज होगा पास्ट परफेक्ट में, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस चेंज होगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। बट अब हम जब अगर बात करते हैं पास्ट की, तो पास्ट इंडेफिनिट जो हमारा है वो का इसमें चेंज हो जाएगा पास्ट परफेक्ट टेंस में, और पास्ट परफेक्ट जो होता है वो रहता है remains same, it means no change. अगर हम बात करते हैं पास्ट कंटिन्यूअस की, तो ये चेंज हो जाता है जाकर के हमारा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, और लास्ट बचता है जो हमारे पास वो है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस जो रहता है remains same, it means no change. अगर रिपोर्टेड स्पीच में will, shall, can, मे जैसे वर्ब्स आपको देखने को मिलते हैं तो आप उनको चेंज करेंगे वुड, शुड, माइट और कुड में। सेम आपको मैं बताने वाली हूँ, और वो ये जो मैंने ये यूनिवर्सल ट्रूथ इतना सा लिख करके और ये इतना हाइलाइटर लगाया हुआ है उसका है मेन रीज़न। अगर रिपोर्टेड स्पीच में कोई भी होता है आपका यूनिवर्सल ट्रूथ तो देयर इज नो चेंज, आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, एज इट इज़ आपको कॉपी करके रख देना है। अगर हम बात करते हैं रिपोर्टेड वर्ब में कैसे चेंज होता है, क्या चेंज होता है, तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ये है वो ये कि अगर रिपोर्टेड वर्ब के जो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट हैं अकॉर्डिंग टू that, यानी कि उसके ही अकॉर्डिंग रिपोर्टेड स्पीच का प्रोनाउन चेंज होता है। मैं आशा करती हूँ कि आपके मेरे, आपको मेरे नोट्स बहुत हेल्प करेंगे आपकी पढ़ाई में, और आगे देख लेते हैं हम। जैसा मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि हम कैसे चेंज करते हैं, तो मैंने यहाँ पे डाले हैं उसके एक दो एग्जाम्पल जिससे आप इजीली चेंज कर पाएंगे। जैसे मैंने डाल दिया है Ram told to Mohan I shall do your work. Ram ने मोहन से कहा कि मैं तुम्हारा काम कर दूंगा। तो Ram told Mohan that he would do his work. Second है my brother told me you have cheated me. तो उसका जो आपने नरेशन चेंज किया my brother told me that I had cheated him. अगर हम बात करने वाले हैं यूनिवर्सल ट्रुथ, जैसा मैंने आपको बताया, तो मैंने उसके डाले हैं यहाँ पर दो example. He said sun rises in the east, ये सबको पता है और it is a universal truth. तो उसका आंसर है he told that the sun rises in the east. अगर हम बात करते हैं our science teacher said stars have their own light, तो our science teacher told that stars have their own light. It means इसमें कोई भी नहीं होगा चेंज। तो इसके बाद रिपोर्टेड वर्ब के जो भी चेंजेस हो सकते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। अगर रिपोर्टेड वर्ब आपकी है पास्ट में तो आपको रिपोर्टेड स्पीच में क्या-क्या चेंज करना है, कैसे चेंज करना है, वो मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। अगर इसके बाद आपकी रिपोर्टेड स्पीच में अगर दिस, दिस प्रेजेंट है तो दिस को आप चेंज करेंगे दैट में, दीज को चेंज करेंगे दोज में, हियर को करेंगे देयर में, नाउ को करेंगे दैन में, टुडे को करेंगे दैट डे में, यस्टरडे मतलब प्रीवियस डे और the day before. Tomorrow change करेंगे द नेक्स्ट डे में एंड द फॉलोइंग डे में भी कर सकते हैं and the last day the previous day. आगे के नोट्स मैं आपको अगले पार्ट में शेयर करने वाली हूँ। होप आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा और मेरे ये नोट्स का वीडियो आपके लिए होगा हेल्पफुल। Thank you.